व्हाट्सअप गाइस, आज मैं आपको बताने वाला हूं किस तरह आप अपने घर पे Deep Water Culture यानी कि dwc system बना सकते हैं और वेजिटेबल्स ग्रो कर सकते हैं। तो Deep Water Culture system यानी कि dwc बनाने के लिए जो भी सामान चाहिए वो आप यहाँ सामने देख सकते हैं। अ, सबसे पहले मैं यहाँ आपको दिखाना चाहूँगा, मेरे पास है एक कंटेनर यानी कि एक बकेट। आप किसी भी तरह की बकेट ले सकते हैं, डिपेंड करता है आप कौन सी वेजिटेबल ग्रो करना चाहते हैं। फ्रूटिंग वेजिटेबल्स के लिए थोड़ा सा बड़ा बकेट लेना होगा, लगभग 15-20 लीटर के आसपास। और अगर आप ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स ग्रो करना चाहते हो आप थोड़ा, अ, कम गहरा कंटेनर भी ले सकते हैं। और इस बकेट को मैंने चारों तरफ से प्लास्टिक की शीट से कवर कर दिया है, ब्लैक पॉलीथीन की शीट जो होती है, ताकि जो लाइट है वो इस बकेट के अंदर ना जा पाए। और ये है एक एयर पंप और ये है एयर स्टोन, जिसकी हेल्प से हम न्यूट्रिएंट सॉल्यूशन को oxygenate करते हैं। और आपको चाहिए होगा यहाँ पे नेट कप। डिपेंड करता है आप क्या ग्रो करना चाहते हैं, आप 2 इंच या 3 इंच की नेट कप यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ 3 इंच के नेट कप्स लिए हैं। और ये है clear piping, clear tubing. Air stone को और एयर पंप को इसी से कनेक्ट करेंगे हम। और हमें जो अपना कंटेनर है उसके जो लिड है, ढक्कन है, उसके अंदर होल करना होगा ताकि नेट कप एडजस्ट हो सके। उसके लिए हमें चाहिए ड्रिलिंग मशीन और साथ में ही राउंड, अ, जो ड्रिल करने के लिए होल सॉ होते हैं वो चाहिए होंगे। और जिस तरह का होल आपने करना है, यानी जिस भी साइज़ का होल करना है, उसी हिसाब से आप जो राउंड होल सॉ है वो आप ले सकते हैं। अ, मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप देखेंगे कि जो सेट आता है उसके साथ अलग-अलग इस तरह के अलग-अलग साइजेस के होल सॉ मिलते हैं। तो मैंने 3 इंच नेट कप के लिए 76 mm यानी कि 3 इंच का ही होल सॉ यूज़ किया है यहाँ पर, जिसकी हेल्प से हम कंटेनर के ढक्कन में होल करेंगे और जो हमारा नेट कप है उसको अच्छी तरह से एडजस्ट करेंगे। तो चलिए सबसे पहले ढक्कन में होल कर लेते हैं। तो गाइस हमने यहाँ पर जो हमारा कंटेनर है उसके लिड में होल कर लिया है 3 इंच का, और अब हम इसमें नेट कप डालेंगे। तो ये आप क्लियरली देख सकते हैं इसमें नेट कप ईजिली एडजस्ट हो रहा है, बड़ा अच्छे से सेटल हो रहा है। तो आप जो भी नेट कप साइज़ यूज़ करते हैं उसी हिसाब से ही होल सॉ का, अ, यूज़ कीजिए, उसी साइज़ का ही जो होल सॉ है उसको उसी से कटिंग कीजिए, तो आपका जो नेट कप है इजीली एडजस्ट हो जाएगा। तो ये आप नीचे से भी देख सकते हैं क्लियरली नेट कप बहुत अच्छी तरह से ढक्कन के बीचों बीच बैठा हुआ है। और अब हमें जो एयर स्टोन है उसको इस बकेट के अंदर डालना है, उसके लिए जो उसकी पाइपिंग है, ट्यूबिंग है, उसके लिए एक छोटा सा होल हमें यहाँ इसी ढक्कन में करना होगा नेट कप के साथ ही। तो सबसे पहले हम उसका एक छोटा सा जो होल है वो अपनी ड्रिल बिट से कर लेते हैं। और यहाँ हमें एक छोटा सा ही होल करना है। मैं यहाँ ये जो राउंड होल सॉ है यूज़ इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मैंने इसको उतारा नहीं है, लेकिन मैंने इसको राउंड के लिए यूज़ नहीं किया है, सिर्फ जो ड्रिल बिट है आगे से उसी को यूज़ कर रहा हूँ। और अब आप यहाँ देख सकते हैं कि हमने होल कर लिया है। अब जो हमारी क्लियर ट्यूबिंग है इसको इस होल से हम निकाल लेंगे, दूसरी साइड से इस खींच लेंगे, और जो इसका एक हैंड है उस पर हम एयर स्टोन लगा देंगे। और एयर स्टोन और एयर पंप कैसे कनेक्ट करना है वो मैं आपको अभी बताऊंगा। उससे पहले जो हमारा जो बकेट है, ये कंटेनर है, उसमें हम न्यूट्रिएंट सोल्यूशन डाल लेते हैं, रेडी कर लेते हैं बकेट को। और न्यूट्रिएंट सोल्यूशन डालने से पहले मैं आपको अंदर से दिखा दूँ, ये एक बिल्कुल नॉर्मल बकेट है और इसकी कैपेसिटी 25 लीटर के आसपास है।
और चलिए इसमें हम न्यूट्रिएंट सॉल्यूशन भर लेते हैं। तो हमने अपने कंटेनर में न्यूट्रिएंट सॉल्यूशन डाल लिया है, रेडी कर लिया है। जिस भी तरह का, जिस भी वेजिटेबल का न्यूट्रिएंट सॉल्यूशन हमें चाहिए वो हमने डाल लिया है। और हमें यहाँ पे नेट कप में डालने के लिए ग्रोइंग मीडिया भी चाहिए होगा। ये आप देख सकते हैं मैंने यहाँ क्ले पेबल्स लिए हुए हैं। तो जो भी प्लांट मैं इसमें ट्रांसप्लांट करूँगा उसको सपोर्ट के लिए क्ले पेबल्स यहाँ हैं। तो अब हम क्या करेंगे, अब जो हमारी क्लियर ट्यूबिंग है वो इस जो हमारे ढक्कन है हमारी बकेट का, कंटेनर का, उसके अंदर से क्लियर ट्यूबिंग निकाल के उसमें एयर स्टोन कनेक्ट करेंगे और जो दूसरा एंड है ट्यूबिंग का उसको हम एयर पंप से कनेक्ट करेंगे। दोनों एंड से ट्यूबिंग कनेक्ट करने के बाद हम इलेक्ट्रिसिटी ऑन करेंगे और पंप को स्टार्ट करेंगे। और अब आप यहाँ देख सकते हैं कि पंप के थ्रू जो हवा है वो इस कंटेनर में न्यूट्रिएंट सॉल्यूशन में जाके ऑक्सीजनेट कर रही है सॉल्यूशन को। ये आप क्लियरली देख सकते हैं, काफ़ी सारे बबल्स उठ रहे हैं। तो जो एयर पंप का काम है वो यही है कि एयर स्टोन के थ्रू वो जो हवा है न्यूट्रिएंट सॉल्यूशन में वो ट्रांसफ़र करता है, जिसकी वजह से ऑक्सीजनेशन होती है, बबल्स पैदा होते हैं और जो न्यूट्रिएंट सॉल्यूशन है उसमें ऑक्सीजन एडुकेट क्वांटिटी में बनी रहती है और plants ड्राउन नहीं होते। और अब फाइनली हम जो हमारा नेट कप है उसमें ग्रोइंग मीडिया और उसके साथ सीडलिंग डाल के जो हमारा कंटेनर यानी कि DWC system है उसमें इसको प्लेस कर देंगे। और अब आप यहाँ देख सकते हैं कि हमने सीडलिंग ग्रोइंग मीडिया के साथ नेट कप में डाल दिया है और ये सीडलिंग ट्रांसप्लांट के लिए रेडी है। नीचे से आप देख सकते हैं इसकी जो रूट्स है वो नेट कप से नीचे आ रही है, जो कि न्यूट्रिएंट सॉल्यूशन को टच करेगी और इस तरह जो भी न्यूट्रिएंट सीडलिंग को चाहिए वो न्यूट्रिएंट सॉल्यूशन से उठाती रहेगी और जो सीडलिंग है वो प्लांट में ग्रो होगा, बड़ा हो जाएगा। और आप चाहें तो यहाँ पे दो एयर स्टोन्स भी लगा सकते हैं, दो एयर पाइप की आपको ज़रूरत पड़ेगी, आप दो होल करके उसमें से डाल सकते हैं, पर मैंने अभी एक ही यूज़ किया है यहाँ पे। तो गाइज इस तरह आप अपने घर पे DWC यानी कि deep water culture system बना सकते हैं और plants ग्रो कर सकते हैं। DWC system बनाने के लिए कोई भी आपको अगर सामान की ज़रूरत है उसके लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन में दिए, आप चाहें तो वहाँ से परचेज़ कर सकते हैं। तो अगर आपके कुछ क्वेश्चन हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। मैं जल्द आऊँगा नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।